तो क्या बोलती है mc stan की पब्लिक, सब बढ़िया। तो मैं लेके आओ फिर से एक नए वीडियो के साथ। तो यार ना आज वीडियो एंड तक देखो। आज ना स्पेशल सिर्फ mc stan के बारे में बात करेंगे और वो भी कुछ स्पेशल। तो अब किसी को पता होगा इसके बारे में और किसी को नहीं, तो जिनको नहीं पता मैं उनको बताना चाहूंगा, पर उसके पहले कुछ कहना चाहता हूँ। तो यार ना आज सुबह मैंने एक वीडियो डाला था, तो वहाँ पे mc stan के बारे में मैंने कुछ भी अपडेट नहीं दिया था। तो यार उस वीडियो पे बहुत सारे लोगों ने प्यार नहीं दिया, मतलब इतने टाइम में इतने कम व्यूज। तो कोई बात नहीं, इस वीडियो पे दे देना। तो इसी बात पे एक लाइक करो, कॉमेंट करो और सब्सक्राइब कर लो। तो पहली अपडेट ये है कि mc stan का जो mh12 सॉन्ग था वो 1 मिलियन व्यूज कंप्लीट हो चुके हैं। तो mc stan के फैंस के लिए और mc stan को कॉन्ग्रेचुलेशन। बट यार पूरी खबर ये है कि mh12 सॉन्ग का कॉपीराइट हटा नहीं है, तो देखते हैं वो कब तक हटेगा। जब भी हट जाएगा कॉपीराइट तो मैं आपको अपडेट दे दूंगा। अब दूसरी बात और मेन बात ये है, बहुत सारे कोई लोग हैं जिनको नॉलेज नहीं है म्यूजिक के बारे में, वो भी आजकल कॉपी कॉपी बोल रहे हैं। जैसे कि लिल केट का राइट the way बहुत पहले आया था यूट्यूब पे, एंड उसके बाद mc stan का हाउ टू हेट जिसके 4 लाइन कॉपी है ऐसा लोग बोल रहे थे। तो भाई लोग अब जिनको नहीं पता उनको मैं बताना चाहूंगा कि mc stan को mc stan को बाहर के लोग भी इंस्पिरेशन लेते हैं, मतलब उसके जैसा रहना, हेयर स्टाइल से लेके वीडियो शूट तक। अब इसको कॉपी बोलते हैं या इंस्पिरेशन, वो आप ही लोग डिसाइड कर लो कमेंट में। तो नंबर कारी आया था 30 नवंबर 2020 और नेपाली रैपर का सॉन्ग आया था 2 फरवरी 2021। mc stan का नंबर कारी सॉन्ग आप लोगों ने तो सुना ही होगा, अगर नहीं सुने तो जाके देखो, चेक कर लेना, मेरी बात पहले सुन लेना, बाद में चेक कर लेना। तो नंबर कारी का जो सॉन्ग है भाई वो कॉपी है, ऐसा मैं नहीं कह रहा, ऐसा यूट्यूब की पब्लिक कह रही है। तो एक बाहर के रैपर है vten करके, और वो नेपाली रैप का किंग माने जाते हैं, और हम इंडिया में अब mc stan को रैप किंग मानते हैं। तो फर्क बस इतना है कि नेपाली रैपर है वो mc stan का फैन है और कहीं ना कहीं तो इंस्पिरेशन लेता है mc stan से। अब आप बोलोगे ऐसा क्या हो गया जो बाहर के रैपर mc stan से इंस्पिरेशन लेते हैं। अब वो बताता हूँ कैसे, जरा ये फोटो देख लो, देख लिया। अब mc stan का फोटो देख लो, देख लिया। अब फिर से देखो तो बैकग्राउंड प्लस सब सेम है, बस उसके हाथ में हथकड़ी है और mc stan के हाथ में नंबर प्लेट। अब वो छोड़ा, अब लोग बोलेंगे कि हो सकता है कि एक ही बैकग्राउंड कोई भी यूज कर सकता है, पर अब किसकी हेयर स्टाइल भी देखो, vten नेपाली रैपर और mc stan की हेयर स्टाइल, मतलब भाई ये भी सेम है। अब ये सब देख के कॉपी तो नहीं बोल सकते, बस थोड़ा सीन सेम है, बाकी कुछ नहीं। तो अब देख लिया mc stan को बाहर के रैपर भी कहीं ना कहीं इंस्पिरेशन लेते हैं, हेयर स्टाइल से लेके वीडियो कॉन्सेप्ट से लेके बोलने का स्टाइल तक। अब ये बात बहुत जन को पता है और किसी को नहीं पता, तो इसलिए मैंने आपको बताया। कोई भी सीन देख के या उसकी म्यूजिक देख के या फ्लो देख के आप लोग बोलते हैं कॉपी किया है ये वो। तो ब्रो जरा सुन लो, बॉलीवुड के 100 में से 85% सॉन्ग कंपोजिशन के मामले में कॉपी है। लिरिक्स कॉपी नहीं बोल रहा, पर कंपोजिशन ऐसे बहुत सारे हैं जो कॉपी है। आप यूट्यूब पे चेक कर लेना, आपको दिख जाएगा। बस कॉपी और इंस्पिरेशन में फर्क होता है, बस यही बताना चाहूंगा। और लोग बोलते हैं कि mc stan कॉपी कर रहा है, ये कर रहा है, वो कर रहा है। जब mc stan कॉपी करेगा ना कोई भी सॉन्ग, तो मैं आपको सामने से अपडेट दे दूंगा, ठीक है ना। तब तक ना एड़े चाले मत करो।